अब हालांकि I still believe ये वन ऑफ match है, आगे जो है I think दो तीन match चार match जो भी हमने खेलने हैं, आज ही match है फॉर, फॉर अ चेंज जो है आज भी हम जो है चीर फाड़ कर देंगे और बाकी की सीरीज I am sure हम चीर फाड़ ही करेंगे। क्योंकि लो भाई कर दी चीर फाड़, यही तो चाहिए था भैया तुमसे, यही चाहिए था। ये है तुम्हारा पोटेंशियल टीम इंडिया, तुम वर्ल्ड चैंपियंस हो भाई, तुम वर्ल्ड चैंपियंस की लेगेसी को लेकर जा रहे हो। और जिम्बाब्वे जैसी टीम यार जो एक्सपीरियंस के मामले में भाई क्रिकेट बहुत फर्क डालता है, तुम्हें कितना एक्सपीरियंस है कितना नहीं, तो इसे मैं कहता हूं चीरफाड़। और शायद इस match में हम डर कर नहीं खेले हैं। पहले match में आप कह सकते हो कुछ लोगों की कैजुअल अप्रोच थी, पहले match में आप कह सकते हो कि भाई डर कर खेले थे, जो कि मैं कह रहा हूं। भाई जब आप टॉस जीतो और आप गेंदबाजी का फैसला कर लो, that means यार कहीं ना कहीं आपको लग रहा है कि आप जो है पहली बैटिंग नहीं करना चाहते। That can be कि आपकी स्ट्रेंथ है मे बी जो है चेस करना, बट जिम्बाब्वे के अगेंस्ट स्ट्रेंथ थोड़ी ना दिखानी है बॉस। और उसी के अगेंस्ट आप शायद ये सोच रहे हो कि मेरी जो है कुछ अर्ली विकेट्स ना गिर जाए। सो बेसिकली जो है आप जो भी कर रहे थे मुझे लगता है आप डर कर कर रहे थे, और इस match में आप जो है बैटिंग पहले कर कर आपने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की। Abhishek Sharma जी ने बता दिया कि एक शर्मा दूसरे को रिप्लेस तो कर रहा है, बट जिस छत्र छाया से निकला है जो कि है युवराज सिंह, और प्रैक्टिस हेड और कमिंस के अंडर की है, भाई इस बच्चे के लक्षण जो हैं उनसे जो है match कर रहे हैं कहीं ना कहीं, चाहे वो युवराज सिंह हो, चाहे वो ट्रेविस हेड के साथ प्रैक्टिस की गई हो, चाहे वो कमिंस का भरोसा दिया गया हो, और चाहे टीम इंडिया में आकर डरना नहीं है, टीम इंडिया में आकर अपना 50, अपना 100, अपना 20, अपना 30 सेव करना नहीं है। पहले match में डक पर आउट होने के बावजूद ये नहीं हुआ कि यार मैं 10-20 मार लूं, 30-50 मार लूं और अपनी जगह बचा लूं, अपनी एवरेजेस को बचा लूं, मेरी रैंकिंग ठीक कर लूं कहीं ना कहीं ताकि मैं अगला match खेल लूं, मेरी डेब्यू हुई है, this and that. नहीं, बंदे ने साफ कर दिया भाई मैं हूं एक पूरी की पूरी जो है ताबड़तोड़ बल्लेबाजी वाला बल्लेबाज, इसी बल्लेबाजी के ऊपर तुम मुझे लेकर आए हो, इसी बल्लेबाजी के ऊपर, इसी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के ऊपर मुझे सिखाया गया है, प्रैक्टिस करवाया गया है और मेरा नाम बना है, और इसी के तेवर के साथ और इसी बल्लेबाजी के साथ टीम इंडिया में भी खेलूंगा। और इमेजिन करो बॉस, हालांकि अभी बहुत जल्दी है ये मानना कि अभिषेक जो है अपने आप को परमानेंट कर लेगा, बट इमेजिन अभिषेक और जायसवाल इकट्ठा ओपनिंग करते हुए, और मुझे तो फ्रैंकली भाई ये ज़रूरत से बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये T20 है, मैं इसलिए ये अफोर्ड कर सकता हूँ बोलना, और क्योंकि अभिषेक के पास पिछला आईपीएल की परफॉर्मेंस है इसलिए ये मैं बोल रहा हूँ, नहीं तो I am the last person जो बहुत जल्दी एक्साइट होकर जो है प्लेयर्स को नाम दे देता है। बट ये कॉम्बो मैं इमेजिन कर रहा हूं जिस दिन फेल होंगे हो सकता है दोनों फेल हो जाएं, कोई एक जायसवाल को जो है हमने देखा है रिस्पॉन्सिबिलिटी से बैट करते हुए, टेस्ट मैचेस देखे हैं हमने, तो उस कॉम्बिनेशन से मे भी जो अभिषेक और जायसवाल अगर इकट्ठा बैटिंग कर रहे हो तो जायसवाल हो सकता है एक फेलियर के जो है सामने अपने आप को टिका ले। बट जिस दिन ये दोनों भाई साहब जिस दिन ये दोनों अटैक करेंगे, ये दोनों जो है बल्लेबाजी जो है अपने फुल फ्लो में करेंगे, भाई साहब हेडन और गिलक्रिस्ट का जमाना याद आ जाएगा। और ये मैं कह रहा हूं, जो लोगों ने देखा है ना वो हेडन और गिलक्रिस्ट का जमाना, जायसवाल और अभिषेक वो कारनामा कर सकते हैं। वो करेंगे या नहीं I don't know. मेरी अगर होती ना बारी, या मैं अगर डिसीजन मेकर होता, मैं इन दोनों को कहता कि भैया तुम दोनों अगले टी ट्वेंटी तक हो पक्के। बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, बहुत अर्ली स्टेटमेंट है, बट मेरा कॉन्फिडेंस सिर्फ सिर्फ अभिषेक का इस इनिंग के बाद, आईपीएल की परफॉर्मेंस के बाद और जिस तेवर से वो खेलता है उसके बाद ये कहता है कि इन दोनों को मैं जो है गारंटी दे दूं कि तुम दोनों ही ओपन करोगे टी ट्वेंटी में आने वाले, बट अपना तेवर बदलना नहीं है। अगर ये दोनों सक्सेसफुल होते रहे तो नंबर तीन पर आप जो है जो मर्जी हिसाब किताब, चाहे गिल हो, गायकवाड़ हो, संजू सैमसन हो, या जो भी आपके जो है सिनारियोज हैं, वहां पर आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं। अगर इन दोनों में से कोई फेलियर भी हो जाता है तो नंबर तीन जो है आप शुभमन गिल जैसा जो है बंदा वैसे ही रख सकते हो, क्योंकि in any case is an opener, वो अपने आप को जो है नीचे रखकर एडजस्ट कर सकता है। तो टॉप थ्री जो है ना, टॉप थ्री हमारे बहुत स्पेशल बन सकते हैं। स्पेशल की बारे में बात आई तो इस match में भी जो Abhishek Sharma की जितनी तारीफ की जाए कम, यस चांसेस दिए उसने, ड्रॉप्स हुए, छोड़ दो यार, ये सारी कहानियां नहीं है, सौ लड़के के बोर्ड पर जो है वो है वहां पर। इसके अलावा ऋतुराज गायकवाड़, भाई Ruturaj Gaikwad is a talent, और मैंने सुना है वो विकेट कीपिंग वगैरह भी कर रहा है। ऋतुराज गायकवाड़ की हमेशा से ये कंप्लेंट रहती है कि ओपनिंग के तौर पर जिस फ्लो में अभिषेक और जायसवाल की एग्जाम्पल बार बार लूंगा मैं, जिस फ्लो में वो बैटिंग करते हैं उस फ्लो में शायद जो है गायकवाड़ नहीं कर सकता अर्ली, बाद में तो वो भी बड़े पटाखे मारता है। तो I think number तीन के लिए ये बंदा भी जो है अपनी दावेदारी ठोक रहा है। और इस सब सिनारियो में शुभमन गिल, शुभमन गिल भाई तुझे जो है बैकअप करना होगा, बट शुभमन गिल की भी हमने देखा है कि वो क्या कर सकता है, दो सौ मारा हुआ भाई उसने, तो I don't think so जो है। इसके अलावा ईशान किशन पीछे बैठा है, इमेजिन, तो हमारे पास बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन सेट हो रहा है। और वो तिड़ी, वो नहीं तिड़ी नहीं तड़ी से <laughs> हिंदी बोलते बोलते जो है कई बार इधर उधर हो जाते हैं, एनीवेज वो तड़ी से खेलने वाला जो बल्लेबाज होता है ना, फ्री फ्लोइंग वाला, अग्रेसिव अटैकिंग, वो Abhishek Sharma है, जायसवाल है भाई, इनकी स्टार तो मजेदार होने वाली है और है भी कहीं ना कहीं। इसके अलावा रिंकू, रिंकू जो है पिछले match में I think वो कहते हैं ना माहौल जो है एडजस्ट नहीं हो पाया, शायद यही हुआ होगा क्योंकि रिंकू जो है वापस बैक इन बिजनेस और जिस चीज के लिए वो मशहूर है उसने वो किया। बेसिकली जितने रन हम मार नहीं पाए थे पिछले match में, एक दो ऊपर नीचे, उतने रनों का डिफरेंस हमने क्रिएट कर दिया। और ये है वो टीम इंडिया के यंगस्टर्स विद एक्सपीरियंस, और ये है वो टैलेंट जिसके बारे में भाई हम बात करते हैं। ये जो आस पड़ोस के पड़ोसी मुल्क या ये जो सो कॉल्ड ट्रोलर्स जो ट्रोल करते हैं ना भाई, आप डिस्कस करते हुए इस चीज के ऊपर डिस्कस करो कि हमारी फेलियर हुई, बट यार मजाक मजाक में हार गए थे पहला match. मैंने जो है पिछली वीडियो पर भी यही बात की थी भाई, आज जो है मजाक मजाक में ये कांड हो गया है, फिक्र मत करो, अगले match में चीर फाड़ होगी। और हमारे लड़कों ने चीर फाड़ कर कर बता दिया। और राजा जो उनका जिम्बाब्वे का कैप्टन है उसने बोला है ना कि भाई वर्ल्ड चैंपियंस है, वर्ल्ड चैंपियंस की तरह तो खेलेंगे ही। तो सबको उम्मीद थी कि ये इसी तरह खेलेंगे। पहले match में जो है मजाक मजाक में टीम हार गई थी, तो I think नाम के आगे जो है वो धब्बा तो लग गया, बट इसे क्रिटिसिज्म के तौर पर नहीं देखना चाहिए, इसे जो है एक वेकअप कॉल की तरह देखना चाहिए। और I expect मेरी इस टीम से कि भाई ये वेकअप कॉल सिर्फ एक match के लिए नहीं, आने वाले जो है वर्ल्ड कप तक सालों साल जो है याद रखेंगे ये कि भाई जिस दिन हमारी जो है थोड़ी सी हमने कैजुअल अप्रोच ली ना और मजाक मजाक में करने की कोशिश की, ये क्रिकेट गेम है बॉस, ये मजाक मजाक में तुम्हें जो है कहां से कहां लेकर जा सकती है। एक हफ्ता पहले तुम वर्ल्ड चैंपियन थे T20 के, और एक हफ्ता बाद तुम जिम्बाब्वे से जो है जो टीम क्वालिफाई भी नहीं कर कर आई थी T20 के वर्ल्ड कप के लिए, उससे हार कर बैठे थे। हालांकि उसका बदला पूरा हो जाएगा, बट बदला यार खैर जिम्बाब्वे ने बढ़िया किया। तो I think ये एक जो है बहुत जो है रियलिटी चेक हमें मिल गया था, और हमने जिस तरह का जो है कमबैक किया ये हमारा जो है कैरेक्टर बताता है। और भाई चीर फाड़, बार बार मैं बोल रहा हूं, अभिषेक ने बहुत इंप्रेस किया है, एंड I hope हम जो है अग्रेसिव सोच से जो है आगे जाएंगे, अग्रेसिव माइंडसेट के साथ साथ जो है हम अपने टैलेंट को और बैकअप करेंगे। इसके अलावा Rohit Sharma जी जो हैं उन्हें घोषित कर दिया गया है चैंपियंस ट्रॉफी या आने वाले जो आपके टेस्ट चैंपियनशिप के लिए कप्तानी वही करेंगे। तो सभी जो है डाउट्स के ऊपर, वो कहते हैं ना सूत्रों के हवाले से जो खबरें आती हैं दिस एंड that, उनका जो है काम ठीक हो गया, शांत हो गया। और जय शाह में जितनी मर्जी बुराइयां हो ना हो, अच्छाइयां हो ना हो, ये काम सबसे बढ़िया वो करता है बंदा। पिछली बार T20 के लिए भी उसने पहले अनाउंसमेंट कर दी थी, इस बार जाते जाते जो है भाई साहब ने Rohit Sharma के लिए भी अनाउंसमेंट कर दी। तो I think इसके बाद जो है डाउट्स नहीं रहेंगे। हमारी यंगस्टर टीम को T20 में कंसंट्रेट करना है। उस T20 में भी आप देखो जायसवाल आने वाला है, अभिषेक ऑलरेडी वहां पर है, गिल का थोड़ा सा डाइसी रहेगा गायकवाड़ के साथ, इसके अलावा संजू सैमसन ने भी आना है, वहां पर शिवम दुबे ने आना है, फिर रिंकू ने आना है, तो ये कॉम्बिनेशन कैसा बैठता है। बॉलिंग में बुमराह, अर्शदीप, सिराज ये ऑलरेडी हैं, मोहम्मद शमी का नहीं पता भाई वो कब आ रहा है नहीं आ रहा। उसके अलावा ये आपके आवेश हो गया, या आपका बिश्नोई हो गया। I mean look at the scenario, हम किस यंगस्टर्स के कैलिबर के बारे में बात कर रहे हैं, और ये यंगस्टर्स को वो कैलिबर जो है हमें बताता है कि आस पड़ोस वाले या जो भी क्रिटिसाइज करते हैं भारतीय टीम को, हमारे सिस्टम को, उन्हें जो है अपने गरिबान में जो है देखना होगा, अपने इनसाइड देखना होगा, अपने सिस्टम पर ज्यादा ध्यान देना होगा। वन और two here and there match हो जाते हैं और होने नहीं चाहिए थे, I agree, but जिस तरह की आप कमबैक करते हैं, जिस तरह का आपका पूल है, जिस तरह का आपका टैलेंट है, that should not be disrespected. Yes, मजाक मजाक में हारे थे, बट अभी जो है अगले match में मजाक बनाकर जो है तितर बितर कर दिया दूसरी टीम को एज एक्सपेक्टेड। और हाई होप्स हैं भाई मुझे शुभमन गिल से। शुभमन गिल की मजाक मजाक में भाई दो फेलियर्स आ चुकी हैं। शुभमन गिल इतना बुरा नहीं है, शुभमन गिल का कैरेक्टर यहां से हम याद कर सकते हैं। 200 भूल जाओ इंटरनेशनल लेवल पर फॉर अ सेकेंड, आईपीएल के फाइनल्स में Virat Kohli को जाकर जो है आप लिटरली जो है वन ऑन वन जो है कहीं ना कहीं Virat Kohli की परफॉर्मेंस को ओवरशैडो कर कर आप ऐसी परफॉर्मेंस दे जाते हो कि आप Virat Kohli की टीम को भी हरा देते हो, आप Virat Kohli की टीम को एलिमिनेट भी कर देते हो, Virat Kohli के 100 के ऊपर भी जो आप पानी फेर देते हो। I think final नहीं सेमीफाइनल में हुआ था, बट आप इससे जो है उस बंदे का कैरेक्टर जो है वो सोच सकते हो, देख सकते हो, पता लगा सकते हो कि ये है वो जान उस बंदे में। तो उसकी भी ये फेलियर जो आई हैं वो रेयर हैं, और मे बी कप्तानी जो है उसके दिमाग में थी, पहला match जो है वो फेलियर उसके दिमाग में था, but now the things will improve and I expect पहला तो टीम इंडिया जो है बैटिंग करे जो है पहले टॉस जीते, और अगर टॉस नहीं जीतते हैं कोशिश है कि बैटिंग पहले ही मिले और फ्री फ्लोरिंग जो है फ्री फ्लोइंग अपने अपने कैलिबर के हिसाब से खेले बॉस। और जिस तरह हमने खेला मजा आ गया। और फर्दर जो है आने वाले मैचेस में जो है धमाके चलते रहने चाहिए। क्या कहते हो क्रिकेट की जनता? और बाय the way आपको क्या लगता था पहले match हारने के बाद आप उस कैंप में थे कि भाई ओए भगवान Rohit Sharma और Virat Kohli के बाद हमारी टीम बर्बाद, ये हो गया वो हो गया, या आप उस कैंप में थे कि भाई ये तो मजाक मजाक में हार गए, चलो कोई बात नहीं अगले match में चीर फाड़ कर देंगे? बताना जरूर। और बाकी हम यहाँ पर एज अ Cricket फैन बातें करते हैं। अगर आप भी हैं cricket fan, come join me, subscribe the channel.